नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पे। तो आज हम देखने वाले हैं concept of recurring number to P by Q form. तो recurring number मतलब क्या? रिपीटिंग नंबर, जो कि एक रिपीटेटिव पैटर्न में रिपीट होते हैं, वो नंबर को हम कैसे एक फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं। तो इसका ऑलरेडी मैंने जो है शॉर्ट वीडियो, ट्रिक वीडियो आप लोगों को बना दिया है, जिसका कि लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे देख सकते हैं। यहाँ पे मैं आप लोगों को कंसेप्ट समझाने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने दो केसेस में इसको डिवाइड किया है, जहाँ पे कि only repeating and mixed repeating हम देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए फिर मैं वीडियो सेशन को स्टार्ट करता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे रिपीटिंग डिजिट में देखिए zero point three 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 ये रिपीट हो रहा है, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, देखिए जीरो पॉइंट थ्री बार, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे को अगर ये सॉल्व करना है तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले x assume कर लेता हूँ, जिसका वैल्यू जीरो पॉइंट थ्री थ्री ये रिपीट हो रहा है। अब यहाँ पे देखिए मैं क्या करूंगा, जितना रिपीट हो रहा है ना, मैं उतना टेन टाइम्स से मल्टीप्लाई करूंगा, टेन टू the power पे मल्टीप्लाई करूंगा। मतलब क्या, लेफ्ट हैंड साइड और right hand side ten to the power n, where n is what basically your repeating number, ठीक है। कितना रिपीट हो रहा है, तो यहाँ पे देखिए एक ही नंबर रिपीट हो रहा है, तो यहाँ पे मैं ten to the power one मतलब टेन से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दूंगा, टेन टू the power one से, तो three point three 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 ये आ गया। तो मैं इक्वेशन वन मान लेता हूं, इसको इक्वेशन टू। अब इक्वेशन टू से वन को सब्ट्रैक्ट कर देता हूं, तो क्या आएगा देखिए nine x is equal to three आ गया, मतलब x का वैल्यू क्या आ गया, x का वैल्यू थ्री बाई नाइन। तो this is my answer, ये आपका डेसिमल फॉर्म में आंसर आ गया। इसको मैं सिंप्लीफाई करूंगा तो वन बाई थ्री आ जाएगा, ठीक है। और एक एग्जांपल देख लेते हैं यहाँ पे, जैसे कि one point two seven two seven two seven, तो इसको मैं लिख सकता हूँ क्या, वन पॉइंट टू सेवन बार, ठीक है। तो यहाँ पे मैं x क्या अज्यूम करूंगा, one point two seven two seven continuously. अब ten to the power n, यहाँ पे कितने नंबर रिपीट हो रहे हैं, दो नंबर, सो टेन स्क्वायर से left hand side right hand side multiply करूंगा, मतलब हंड्रेड से। तो this is hundred x is equal to, ये क्या हो जाएगा one twenty seven point two seven seven, ये कंटिन्यू होगा। इसको इक्वेशन वन दे देते, इसको इक्वेशन टू दे। तो यहाँ पे अगर मैं टू से वन को सब्ट्रैक्ट करूंगा तो क्या आएगा मेरे पास, ninety nine x is equal to one twenty six, मतलब यहाँ x का वैल्यू क्या आ गया मेरे पास, one twenty six divided by ninety nine, ठीक है। इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करूंगा तो यहाँ पे क्या आएगा, forty three by thirty three आ जाएगा। यहाँ पे थ्री से डिवाइड कर दूंगा ऊपर नीचे। नेक्स्ट अब क्या है, मिक्स्ड रिपीटिंग। यहाँ पे थोड़ा सा जो है आपका कंसेप्ट थोड़ा सा डिफरेंट होने वाला है। कैसे, देखिए जरा। तो यहाँ पे क्या है, basically two point seven six four six four. तो यहाँ पे पूरा कंप्लीट जो डेसिमल है, डेसिमल का जो राइट हैंड साइड है वो रिपीट नहीं हो रहा है। यहाँ पे कैसा है देखिए, टू पॉइंट सेवन उसके बाद सिक्स फोर पे मैं बार लगाऊंगा। तो यहाँ पे देखिए मैं x is equal to ले लेता हूँ two point seven six four six four, ये ले लेता हूँ। अब नेक्स्ट यहाँ पे मैं क्या करूंगा, देखिए यहाँ पे जितना ten to the power n, जहां पे कि आपका जो n है ना वो number of non repeating term है, ठीक है, नॉन रिपीटिंग टर्म बोल रहा हूं गलती से, नॉन रिपीटिंग नंबर, ठीक है, नॉन रिपीटिंग नंबर। तो यहाँ पे कितना नॉन रिपीटिंग नंबर है, देखिए ये सेवन जो है ये नॉन रिपीटिंग है। तो यहाँ पे ten to the power one से दोनों तरफ मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो ten x is equal to twenty seven point six four six four six four. अब नेक्स्ट यहाँ पे मैं और एक बार इसको इक्वेशन वन मान लेता हूं। अब देखिए मैं क्या करूंगा, ten to the power m से मल्टीप्लाई करूंगा left hand side right hand side, where m क्या है, m is the total number, okay, total number of repeating plus non repeating term. तो नॉन रिपीटिंग प्लस रिपीटिंग। तो मेरे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में देखिए नॉन रिपीटिंग एक है और रिपीटिंग दो है, मतलब मैं थाउजेंड से यहाँ पे दोनों तरफ मल्टीप्लाई करूंगा ये वाले टर्म में, ठीक है, ये वाले में, ओरिजिनल वाले में। तो यहाँ पे अगर थाउजेंड से करूंगा तो क्या होगा, thousand x is equal to two seven six four, ठीक है, two seven six four dot six four six four six four, ये आते चले जाएगा। इसको इक्वेशन टू। फिर से आपको क्या करना है, टू से वन को सब्ट्रैक्ट करना है। तो ये क्या आ जाएगा मेरे पास, nine hundred and ninety x is equal to two seven three seven dot zero. तो इसको नहीं लिखता हूं। तो ये x का वैल्यू आ गया आपका कितना, two seven three seven by nine ninety. तो आप इसको सिंप्लीफाई कर लीजिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट यहाँ पे देखिए मैंने और एक क्वेश्चन लिया आप लोगों के लिए zero point eight five nine zero nine zero, ठीक है। अगर मेरे को इसको सॉल्व करना है देखिए तो कैसे करूंगा, सबसे पहले x ले लूंगा, क्या zero point eight five nine zero nine zero ये है आपका, मतलब मैं इसको मान लेता हूं नाइन जीरो बार। अब नेक्स्ट इक्वेशन में मैं किसको मल्टीप्लाई करूंगा, यहाँ पे देखिए यहाँ पे number of non repeating term दो है तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूंगा दोनों तरफ। Hundred x is equal to eighty five point nine zero nine zero ये रिपीट करेगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे number of repeating plus non repeating term कितना है, चार है, तो ten to the power four मतलब टेन थाउजेंड से यहाँ पे ten to the power four मतलब टेन थाउजेंड, तो ये कितना आ जाएगा मेरे पास eight five nine zero dot nine zero nine zero, ये कंटिन्यू करेगा। इसको इक्वेशन वन, इसको इक्वेशन टू, इक्वेशन टू से इक्वेशन वन को अगर मैं माइनस करूंगा तो ये कितना आएगा nine nine double zero x is equal गया आपके पास कितना एट्टी फाइव जीरो फाइव, ठीक है। सो x का वैल्यू कितना आ गया eighty five zero five divided by nine nine double zero, ये आपका आंसर। तो मैंने इन सारे मेथड का आप लोगों को शॉर्टकट ट्रिक भी बताया है मैंने शॉर्ट वीडियो में, जिसका कि लिंक मैं नीचे description box as well as मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा। जिन लोगों को भी इसका शॉर्टकट वीडियो सीखना है वो आप लोग देख लीजिएगा, लेकिन कंसेप्ट जानना बहुत जरूरी होता है, ठीक है। तो जो लोग भी चैनल पे पहली बार आए हैं प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही और वीडियोस के लिए, ठीक है। Thank you.